Hello guys, welcome back to our channel future study. तो गाइस इसमें हम BA political science honours semester third के स्टूडेंट हैं जिनके पास सब्जेक्ट है तुलनात्मक सरकार और राजनीति का परिचय पेपर फाइव में। तो इस सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं और ये एस रेगुलर दोनों स्टूडेंट के लिए सेमेस्टर थर्ड के लिए। और यहाँ पर ना हमने सभी यूनिट से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लिए जो आपके पेपर में ना 90 परसेंट चांस है कि इसी क्वेश्चन में से आपके पेपर में क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो आपके क्वेश्चन पेपर में एट क्वेश्चन आते हैं जिसमें से आपको फोर क्वेश्चन अटेंड करना होता है। अगर आपने इस कंप्लीट वीडियो देख ली ना, इसी में से आपके एट क्वेश्चन जो बन जाएंगे आपके पेपर में, जिसमें से आप फोर क्वेश्चन अटेंड कर सकते हैं, इजीली पास आउट हो सकते हैं अच्छे नंबर से। इसमें सिर्फ हम क्वेश्चन बता रहे हैं, इसके आने वाली नेक्स्ट वीडियो में इसके आंसर भी आपको अपलोड किए जाएंगे। अगर आपको आंसर चाहिए तो कमेंट बॉक्स में मैसेज जरूर कीजिएगा। तो हम क्वेश्चन स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ से यूनिट फर्स्ट का आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है, तुलनात्मक राजनीतिक से आप क्या समझते हैं, तुलनात्मक राजनीति की प्रकृति एवं विषय क्षेत्र का वर्णन कीजिए। ये आप क्वेश्चन देख रहे हैं, क्वेश्चन को तीन टाइप से यहाँ पर लिखा गया है, तीनों क्वेश्चन का मतलब एक ही आंसर सेम लिखना। और इस क्वेश्चन का आंसर ना हमने पहले ही बना चुके हैं, अभी तक आपने नहीं देखा तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वो बीए प्रोग्राम स्टूडेंट की वीडियो, लेकिन आपके पास भी इस सब्जेक्ट में ये वाला क्वेश्चन बनता है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन सेम है। सेकंड देखिए, तुलनात्मक राजनीति की प्रकृति एवं विषय क्षेत्र की आलोचनाओं की व्याख्या कीजिए। राजनीतिक व्यवस्थाओं का वर्गीकरण तुलनात्मक राजनीति को समझने का एक महत्वपूर्ण उपकरण प्रदान करता है, मूल्यांकन कीजिए। ठीक है, तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपके पेपर में हर साल रिपीट होता है और इस साल भी आएगा। एंड इसका सेकंड क्वेश्चन देखिए, यूरो केंद्रवाद से आप क्या समझते हैं? समकालीन विश्व में तुलनात्मक राजनीति का अध्ययन यूरो केंद्रवाद पर परे जाने जाने में कैसे समक्ष हुआ? और इसका सेकंड है, ये ऑप्शन वाइज क्वेश्चन है, ये दोनों एक ही है। यूरो केंद्रवाद से आप क्या समझते हैं, तुलनात्मक राजनीति पर इसके प्रभावों पर प्रकाश डालिए। ये question first and second unit first से लिया गया, इन दोनों में से ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। एक क्वेश्चन है ना जो आप कह सकते हैं कि जो सौ परसेंट ये क्वेश्चन आने वाला है, इन दोनों में से एक क्वेश्चन आपके पेपर में, तो प्लीज़ याद कर लीजिएगा। ऊपर वाले की वीडियो आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड क्वेश्चन थर्ड देख सकते हैं, इस संस्थागत उपगम से आप क्या समझते हैं, संस्थागत उपगम के लक्षण की व्याख्या कीजिए। क्वेश्चन फोर है, प्रणाली उपगम क्या होता है, प्रणाली उपगम की विशेषता का वर्णन कीजिए। ये यूनिट सेकंड से चैप्टर फर्स्ट का है एंड इसका चैप्टर सेकंड है, तुलनात्मक राजनीति के अध्ययन के राजनीतिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण की अवधारणा का वर्णन कीजिए। यहाँ एक चीज समझिएगा, दृष्टिकोण आपके पेपर में आए या उपगम आए, दोनों का मतलब एक ही है।
एंड इसका थर्ड पार्ट है, विभिन्न राजनीतिक संस्थावाद का वर्णन कीजिए। इसी में ये ऑप्शन वाला ये क्वेश्चन है जो इसके नॉर्म संस्थावाद और ऐतिहासिक संस्थावाद, समाजशास्त्रीय संस्थावाद, तर्कसंगत विकल्प संस्थावाद, ये सारे इसके संस्थावाद है। इस टाइप से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं या इस टाइप से भी। तो आपको इन सभी के बारे में बताना है इस क्वेश्चन के अंदर कि ये होते क्या है, ठीक है। एंड अगर आपको इंपॉर्टेंट यूनिट जाननी है ना तो इंपॉर्टेंट यूनिट है फर्स्ट एंड थर्ड और फोर्थ। सेकंड में से इतने क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन थर्ड में से पूछे जाएंगे, ठीक है। तो देखिए, पूंजीवाद का अर्थ तथा परिभाषा दीजिए। तो यूनिट थर्ड का चैप्टर फर्स्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूंजीवाद का अर्थ तथा परिभाषा बताइए। पूंजीवाद की उत्पत्ति और विकास कैसे होता है वर्णन कीजिए। यूरोप में पूंजीवाद के विकास के मुख्य कारणों की विवेचना कीजिए। ये दोनों क्वेश्चन एक ही है एंड इस इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। पूंजीवाद को परिभाषित कीजिए। क्या आप इस बात से सहमत हैं कि वैश्वीकरण आधुनिक पूंजीवाद का प्रतिरूप है? उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन नाइन है, वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं? वैश्वीकरण और राज्य सरकारों का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन टेन है, वैश्वीकरण और पूंजीवादी से आप क्या समझते हैं? पूंजीवाद के प्रकार तथा उनकी चुनौतियों और उनकी आलोचनाओं का वर्णन कीजिए। इसमें से भी गाइस एक क्वेश्चन आएगा इस चैप्टर से, एंड सेकंड चैप्टर से भी एक क्वेश्चन आएगा। तीन में से एक, ये दो क्वेश्चन में से एक कंफर्म है। समाजवाद का अर्थ क्या है? समाजवाद का उदय और विकास कैसे हुआ वर्णन कीजिए। समाजवाद के विकास के विभिन्न कारणों का विवेचना कीजिए। क्वेश्चन ट्वेल्व, समाजवाद के पतन के मुख्य कारणों को रेखांकित कीजिए। 1990 के पश्चात उत्तर समाजवादी देशों के समक्ष प्रमुख चुनौतियों का वर्णन कीजिए। और इसका चैप्टर थर्ड के क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन है, इसमें से भी एक क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उपनिवेशवाद तथा बी उपनिवेशीकरण से आप क्या समझते हैं? उपनिवेशवाद की विशेषता का वर्णन कीजिए। किसी एक पूर्व औपनिवेश के संदर्भ में भी औपनिवेशीकरण प्रक्रिया की व्याख्या कीजिए। उपनिवेशवाद को परिभाषित कीजिए। बी उपनिवेशवाद के मुख्य कारणों का विवेचना कीजिए। और यूनिट फोर आ गया आपका, तो लास्ट यूनिट है, इसमें से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप देख सकते हैं। ब्रिटेन में संवैधानिक विकास कैसे हुआ था तथा ब्रिटेन संविधान की विशेषता का वर्णन कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर आप सत्रह देख सकते हैं। ब्रिटेन में थैचर में काल में राजनीतिक अर्थव्यवस्था में हुए परिवर्तन समकालीन चुनौतियों का कारण था। इस कथन के संदर्भ में थैचर तथा उत्तर थैचर काल में ब्रिटेन की राजनीतिक अर्थव्यवस्था के ऐतिहासिक विकास की विवेचना कीजिए। और क्वेश्चन जो आपका अठारह है, ब्रिटिश संसद प्रगतिशीलता और परंपरावादिता का एक अद्भुत संगम है, विवेचना कीजिए। और इसका चैप्टर सेकंड है, ब्राजील वाला भी क्वेश्चन आपके पेपर में एक क्वेश्चन आएगा इनमें से। ब्राजील का ऐतिहासिक पृष्ठभूमि एक अवलोकन साम्राज्य 1822 से अठारह सौ उनासी आलोचनात्मक युग का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन बीस है 1988 के संविधान में ब्राजील के संघीय ढांचे की प्रमुख विशेषता का वर्णन कीजिए। 21 हाल के समय में ब्राजील एक मुख्य आर्थिक शक्ति के रूप में उभरा है। इस कथन के संदर्भ में ब्राजील की राजनीतिक आर्थिक व्यवस्था पर प्रकाश डालिए। इसका चैप्टर थर्ड है, यूनिट फोर का। नाइजीरिया में संवैधानिक विकास और राजनीतिक अर्थव्यवस्था का वर्णन कीजिए। और ये चैप्टर फोर है इसका, इसमें से भी एक क्वेश्चन बनता है आपके पेपर में, चीन वाला। चीन में राजनीतिक और संवैधानिक विकास की प्रगति और उदय का वर्णन कीजिए। चीनी संविधान की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। चीन की राजनीतिक अर्थव्यवस्था और सामाजिक सामाजिक आर्थिक असमानता का वर्णन कीजिए। उत्तर माओ काल में चीन में संवैधानिक विकास का वर्णन कीजिए। और जो लास्ट क्वेश्चन आपका ये देख सकते हैं, चीन की राजनीतिक व्यवस्था की मुख्य विशेषता की व्याख्या कीजिए। और ये वाला आपके पेपर में इसमें से ओनली चार पॉइंट कोई सा भी दे सकता है, इसमें शॉर्ट नोट्स लिखने होते हैं सिर्फ दो पर। और ये वाला क्वेश्चन आप जरूर अटेंड कीजिएगा, इसमें अच्छे नंबर मिलते हैं। तो आप देख सकते हैं पूंजीवादी के प्रकार है और ये सब इसके पॉइंट है। वैश्वीकरण के बारे में बताया, तुलनात्मक अध्ययन की सीमा औपनिवेशिक विरोधी संघर्ष। तो देख सकते हैं यहाँ पर फाइनली ना क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। अगर इसमें से हम कहें तो यूनिट फर्स्ट एंड आपको यूनिट सेकंड, सेकंड नहीं फर्स्ट, देखिए first and third and four unit आप कर लेते हैं ना, इसमें से भी आप पास आउट हो सकते हैं। इसमें से आपके छः क्वेश्चन बन जाएंगे आपके पेपर में। ओनली आपको चार क्वेश्चन ही करने होते हैं, ठीक है। अगर आपने यूनिट थर्ड और फोर भी कर लिया ना कंप्लीट, तो उसमें से भी आपके पेपर में चार क्वेश्चन कंप्लीट है कि जो आ जाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, अगर नहीं है तो चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.